माफ करना बापू आखिर तुमको तुम्हारे प्राइवेट टेलफोन नंबर पर लपेट ही लिया क्या करें मजबूरी थी क्योंकि तुमसे बात करना बहुत जरूरी था सुनाए कि वर्सुवा बीच पर 20 लाग का माल पुलिस पकड़ेगी और पुलिस को लपेटे में डाल कर दूसरी तरफ से तुम दो क्रोड का माल हजन कर जाओगे ना बापू ना ऐसा मत करना क्यूंकि पिछले महीने तुमने हमारा एक क्रोड का माल लपेट लिया था अब हमारी बारी है हम कुत्तों से बात नहीं करते शेर की दाहाड तो पहचानते हो ना रणा ठीके पोटिया नोचने वाला गीदर गला फाने से शेर नहीं बन जाता रणा बीके इंट का जवाब पत्थर से देना जानता है बिना बताए मिलावट की जाती है माल नहीं उठवाया जाता इसलिए पहले इतला दे रहा हूँ के बीस लाग का माल पुलिस को मिलेगा और दो करोड का मैं ले जाओंगा राना का माल तो बड़ी शान से राना तक पहुंचेगा डीके ले जाने की बात तो भूल जाओ अगर तुमने गलती से उसे कहीं देख भी लिया तो हम तुम्हें ऐसी माउट मारेंगे तुमारी आने वाली नसलों की मिंग भी उस माउट के खाफ से उड़ जाएगी